अब तक आपने देखा कि कैसे शारुक को लगा एक्टिंग का शौक और किस तरह गौरी ने की फिल्मों में आने के लिए उनकी मदद साथ ही कौन सी फिल्मे रही शारुक के करियर के टर्निंग पॉइंट्स और अब आगे खाइशे और खाब अगर जिंदगी में ना हो तो जिन्दगी बे रंग सी लगती है शारुख की दास्ता भी एक ऐसे ही इंसान की दास्ता है जिसकी खुआशों और खाबों का कोई अंत नहीं अगर आदमी अचीवमेंट्स को डिसाइड कर लेगी यही है तो वहीं खतम हो जाती है जब मैंने फौजी शुरू किया था कर मैं सोच लेता कि फौजी ही है तो शायद आज में हाँ पर नहीं होता मुझे लगता है कि जो हो जाता है वो खतम है उसके बाद नहीं चीज़ करते रहो टीवी अक्टर से फिल्म अक्टर, फिल्म अक्टर से स्टार और स्टार से सूपरस्टार नजाने ऐसे कितनी मंजिले हैं जिन से शारुख अब भी गुजरना चाहते हैं तो तुम बहुत बड़े बनना चाहते हैं बहुत ही बड़ा और बहुत सारे खाब भी है मेरे जो भूत आजकल सब स्टास पर सवार है वो बहुत सालों पहले शारुक ने एक पहल की थी कि मुझे प्रोडक्शन करना है साल 1999 भी इन्ही मुझलों की एक कड़ी है जहां शारुक एक्टर से प्रोड्यूसर बने तो हमने कहा एक पिक्चर बना लेते साथ में तो बना ली साथ में अजीज मिर्जा और शारुक की दोस्ती काफी पुरानी थी इससे पहले भी ये दोनों कुछ फिल्मों में साथ काम कर चुके थे जैसे राजू बन गया जेंट्लमन और येस बॉस जहां इनके साथ ने बॉलिवुड को इतनी दिल्चस्प और रॉमांटिक मूवीज दी तो वही इन्हें ये खायाल आया कि क्यों न साथ मिलकर अपने प्रोडक्शन हाउस के बैनर के तले फिल्में बनाई जाएं और इस प्रोजेक्ट में इनका साथ दिया शारुक की कई मूवीज में रही उनकी को स्टार और दोस्त जो ही चावला ने शायद इस कदम के लिए वक्त भी सही था ड्रीम्स अनलिमिटेड की शुरुआत के साथ ही शारुक एक्टर और प्रोडूसर के नाम से जाने जाने लगे शारुक ड्रीम्स अनलिमिटेड को एक ऐसा प्रोडूक्शन हाउस बनाना चाहते थे जिसमें क्रेटिविटी के लिए कोई सरहद ना हो जहां फिल्में ही नहीं, टीवी शोज और आद्स के लिए भी जगा हो और इन्हें बहतर बनाने के लिए आला दर्जे की टेकनोलोजी और क्रू का इंतिजाम भी किया गया वैसे तो कुछ वक पहले अमिताब बच्चन भी अपना प्रोडूक्शन हाउस खोल चुके थे लेकिन ड्रीम्स अनलिमिटेड सबसे ज्यादा सुर्खियों में रहा यश जोहर, करन जोहर, अदित्य चोपड़ा, फारा खान, संतोश सिवन ऐसे लोग इसके बौर अफ डिरेक्टर्स में शामिल थे अजीज मिर्जा जो अब तक दो रॉमैंटिक हिट्स डिलिवर कर चुके थे इस बार कुछ अलग करना चाहते थे इसलिए रॉमैंस के साथ-साथ इस फिल्म के जरिये वो दर्शकों को एक सोशल मेसेज देना चाहते थे पहली बार अजीज मिर्जा ने एक सब्जेट औरियंटेड और सेंसिटिव किसम की मुवी बनाने का रिस्क उठाया जिसमें शारुक और जुही दोनों ही मशहूर जर्नलिस्ट के पात्र अदा कर रहे थे लेकिन जब ये कहानी करन जोहर और आदित्य चुपरा को समय गई तो दुरों नहीं इसे ना पसंद किया शारुक की सोच अब और ज्यादा गहरी होने लगी शारुक ने तै किया कि वो इस फिल्म की काम्याबी के लिए बड़ी सी बड़ी रकम लगाएंगे इसी जजबे के साथ फिल्म बननी शुरू हुई पूरा पूरा भरोसा है साल दो हजार हिंदी सिनमा में बहुत उथल पुथल का था साल की शुरुआत राकेश रोशन की फिल्म कहोना प्यार है से हुई जो पहले दिन से ही जबरदस्त काम्याबी हासल कर रही थी इस फिल्म से रितिक रोशन का जादू दर्शकों को सुनामे की तरह अपने साथ बहा ले गया वही दूसरे हफ़ते में फिर भी दिल हैं हिंदुस्तानी रिलीज की गई फिल्म में हसी मजाग, रुमानियत, सामाजिक मुद्दा और शारुक का बेबाक अंदाज सब कुछ मौजूद था लेकिन अच्छी शुरुआत के बाद भी फिल्म की पकड़ छोटने लगी थी पहले हफ़ते के बाद फिल्म दर्शकों से दूर होने लगी इस फिल्म के बुरे कारोबार ने कई कहानियों को जनम दिया अख़बारों की सुर्खियां शारुक वर्सस रोशन से रंगने लगी कुछ लोग तो इसे शारुक का डाउन फॉल भी कहने लगे हर कोई रुटेक और शारुक को राजेश खना और अमिताब बच्चन की मिसाल से जोडने लगा अब क्या हाल है पर शारुक खान के बेबी स्टेप्स इंट प्रोड़क्शन फिर भी दिल है हिंदुस्तानी भले ही बॉक्स आफिस पे अपना कमाल ना दिखा सकी लेकिन इस फिल्म में हर वो चीज मौजूद थी जो एक काम्याब फिल्म के लिए जरूरी है ये फिल्म क्योंके पूरी तरह से हुमरिस थी इसलिए इसके हर किरदार से कॉमेडी खुद बखुद बाहर निकल रही थी लेकिन शारुक का कॉमेडी टाइमिंग सबसे ज्यादा असरदार रहा शारुक कॉमेडी किरदारों में अपने हाव भाव से ही नहीं बलकि शब्दों को पकड़ के भी मज़ा पैदा कर देते हैं चाहे इस फिल्म का वो सील हो जिसमें शारुक अपनी गिर्ल्फरिंड से छुपते हैं और जुही को इशारा करने लगते हैं कभी चहरे के एक्स्प्रेशन्स बदलते कभी बोलने का अंदाज तो कभी चलने की अदार हर जगह से अजय बक्षी में एक ओवस्मार्ट जर्नलिस्ट का किरदार उभर कर आता है जो हर किसी को मुस्कराने पर मजबूर जरूर करता है शारुक अब तक रूमैंटिक करदारों के लिए ही जाने जाते रहे लिकिन इस फिल्म से जाहर हुआ कि शारुक रूमैंस की रही कामेडी के भी किंग है साल 2000 कई माइनों में शारुक के लिए एहम रहा इसी साल उनकी कमोर्शिल और नॉन कमोर्शिल दोनों तरह की फिल्म में आई महबबते एक कमोर्शिल फिल्म थी जिसमें शारुक राज आर्यन के किरदार में नजर आए ये फिल्म उनकी पिछली सभी फिल्मों से अलग रही जिसमें वो एक टीचर के किरदार में थे दर्शकों ने शारुक को इस किरदार में बहुत पसंद किया और शारुक का संजीदा, रॉमांटिक अंदाज, ड्रेसिंग स्टाइल, डायलोग डिलिवरी दर्शकों को दीवाना कर गया अबरे बसीर, दोनों की परफॉरमस की, उधर शारुक की इदर अरित अबच्चन की वहीं कुछ हफते बाद M.F. हुसाइन की काफी चर्चा में रही फिल्म गजगामिनी रिलीज हुई फिल्म बॉक्स आफिस पे नाकाम रही, लेकिन नॉन कमेशल सिनमा में शारुक अपनी पैचान बनाने में काम्याब हो गए कुछ महिने बाद मनसूर खान की फिल्म जो श्रीलीज हुई, जो एक कमेशल फिल्म थी शारुक दोबारा अपने पुराने अंदाज में नज़र आए, लेकिन इस बार किरदार रोमैंटिक से बिलकुल अलग था शारुक मैक्स के टपूरी किरदार में खूब जचे, इस फिल्म में कुछ नया पन भी था जहां शारुक पहली बार एश्वर राय के भाई का किरदार निभा रहे थे वही शारुक पहली बार किसी फिल्म में अपनी आवाज में गाना भी गा रहे थे फिल्म में आक्शन, रोमैंस और संगी तो था ही लेकिन फिल्म शारुक की पिछली फिल्मों की तरह बड़ा कारोबार नहीं कर सकी इसके बावजूद इस फिल्म के गाने आज भी काफी मशूर है उसी साल शारुक की एक और नॉन कमर्शल फिल्म हे राम आई जिसमें शारुक पहली बार साउट के सूपरस्टार कमल हासन के साथ एक मुस्लिम पढ़ान के किरदार में नज़र आए फिल्म में छोटा किरदार होने के बावजूद शारुक ने दमधार अदाकारी से अमजद अलीख खां के किरदार को Зिन्दा कर दिया ये फिल्म शारुक के लिए एहम साबित हुई कमर्शल फिल्मों में जहां शारुक को कामयाबी मिली तो वही नॉन कमर्शल सिनमा से क्रिटिक्स की खुब सरहाना मिली देखिये किस तरह सुहाना के कदमों ने उन्हें बनाया समरा एक वक्त ऐसा भी आता है जब हर लमह एक आजमाईश से कम नहीं होता शारुक के लिए भी ये साल कुछ इसी तरह का साबिद हो रहा था साल की शुरुआत में ही हूम प्रोडक्शन की पहली फिल्म नाकाम हो गई वितिक और शारुक को लेकर बहुत अफायें गर्म थी वहीं घुटने का मर्ज भी इतना बढ़ा के ऑपरेशन करवाना पड़ा शारुक उन दिनों काफी मायूस रहने लगे तब ही सुहाना ओलाद के रूप में इन तकलिफों का मरहम बन कर आई शारुक की मुराद पूरी हुई सुहाना के साथ ने शारुक को ना सिर्फ इन हालातों से उभारा बल्कि उसके नन्हे नन्हे कदम शारुक के लिए गुद लग फैक्टर बन कर आए और शारुक को कभी खुशी कभी गम के जरीए एक बड़ी काम्याबी हासिल हुई शायद यही वज़े है कि शारुक के लिए उनकी फैमिली हमेशा से ही पहले मकाम पे रही है वज़रे साल की नाकाम्याबी शारुक को बहुत कुछ सिखा गई लेकिन शारुक अपनी ज़ित के हमेशा पक्के रहे है इसलिए अब वो प्रोड्यूसर के रूल में भी काम्याबी तलाश रहे थे मैं जब भी कोई काम शुरू करता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि उसका जो प्रोसेस है काम करने का वो इंट्रेस्टिंग और इंजॉइबल होना चाहिए कोई भी फिल्म या शो या एड या इंडॉस्मेंग जो भी काम हो ये मेरे हाथ में नहीं है कि लोगों को कितना पसल आएगा उसे कितने खुश होंगे लेकिन अगर प्रोसेस इंजॉइबल होता है तो ऐसा लाजमी लगने लगता है दिल से के दौरान शारुक और संतोष सिवन की दोस्ती काफी गहरी हो गई थी उन्हीं दिनों संतोष सिवन भी एक एतिहासिक फिल्म की स्टॉरी पर काम कर रहे थे जो समराट अशोक की जिंदगी पे आधारित थी और इस किर्दार के लिए उनकी पहली पसंद शारुक थे शारुक को जब ये किर्दार ओफर हुआ तो पहले वो खुद को इस किर्दार के लिए सही नहीं मान रहे थे लेकिन समराट अशोक की कहानी वो बच्पन से सुनते आ रहे थे इसलिए शारुप ने ना सिर्फ इस फिल्म के लिए हा की बलके फिल्म के प्रोडूसर भी बन गए अचिक अचिक वहला अचिक प्रोड़ इसलिए करना था वह जूडूसर आप्ष नहीं इसलिए करना था की वो उस समय एक तैप फिल्मे कर रहे थे वो बडे स्टार बन चुके थे और बहुत सारे रोल्स मिल रहे थे तो वो पेरामिटर को तोडने के लिए शारुक ने सोचा कोई डिफरेंट सिनमा या कोई सिनमा जिस पर मुझे यकीन है अशोक के किरदार को दिल्खाने के लिए शारुक को कड़ी मेहनत करनी पड़ी शारुक हुद को समराट अशुक के रूप में ढालने के लिए कई कई घंटे जिन में गुजारा करते शारुक की ये महनत स्क्रीम के साफ साफ दिखाई देती है दर्शुकों ने भी पहली बार शारुक को एक वेल तून फिजिक के साथ देखा शारुक ने फिल्म में जंग के सीन्स को ज्यादा रियलिस्टिक बनाने के लिए सही माइनों में तलवार बाजी का ग्यान हासिल किया शारुक की महनत रंग लाई और फिल्म के अक्शन सीन्स में जैसे जान आ गई अशोका जब सिनेमा होल्स में लगी तो दर्शकों ने शारुक के अक्शन सीज्स पर खूप तालिया बजाई फिल्म में अक्शन, ड्रामा, रोमैंस सभी कुछ मौजूद था लेकिन हिंदुस्तानी दर्शकों को शारुक हर फिल्म में सिर्फ राज या राहुल के किरदार में नज़र आते हैं इसलिए शारुक का ये नया रूप लोगों को ज्यादा प्रभावित नहीं कर पाया लेकिन उसी के उलट अशोका ने दूसरे देशों में नाम कमाने के साथ साथ खुब अच्छा कारुबार भी किया शारुक को महां खूप सरहा गया और उन्हें हिंदी सिनमा का टॉम क्रूज कहा जाने लगा कभी खुशी कभी गम से जूज रहे शारुक को मिला कुछ सालों से रुकी हुई फिल्म 1-2 का फॉर भी रिलीज हुई फिल्म कई सालों से अटक अटक के बन रही थी इसलिए अच्छी कहानी के बावजूद फिल्म असरदार नहीं बन पाई और बॉक्स ओफिस पे नाकाम हो गई हिंदी सिनमा के हर दोर में सूपरस्टार्स आते जाते रहे हैं राजिश खन्ना से अमिताप बच्चन और अब शारुक खान लेकिन जब से शारुक को सूपरस्टार का खिताब मिला तब से कहीं कहानियां और टकराओ सामने आने लगे दर्शकों में हमेशा यहीं चर्चा होती कि अमिताप बच्चन और शारुक खान में कौन किस से बहतर है यह चुपरा ने इसी सोच को लेकर महबते फिल्म बनाई जो कि साल की सबसे बड़ी हिट साबित हुई दुनों ही कमाल की आर्टिस्ट है और उनका तक्राव या उनका आमने सामने आना एक कॉन्फर्टेशन इस तरी इंटरस्टिंग थी महीं रितिक रोशन को मिली काम्याबी ने उन्हें भी सूपरस्टार की दौड में लाकर खड़ा कर दिया करन जोहर ने बदलते हालात को देखते हुए कभी खुशी कभी गम लिखनी शुरू की फिल्म कभी खुशी कभी गम विलीज होने से पहले ही सुर्खियों में थी फिल्म में अब तक के सबसे बड़े अदाकार अमिताब, जया, शारुक, रितिक, काजोल और करीना मौजूद थे इसलिए दर्शकों में फिल्म को लेकर काफी उत्सा था ये फिल्म एक ही घर के अलग-अलग जेनरेशन के लोग और उनसे जुड़े जज़बातों की कहानी है फिल्म से जुड़े सभी किरदार काफी अच्छी तरह उभर कराए लेकिन शारुक का मच्छयों किरदार सबसे ज्यादा असरदार रहा जहां वो पहले बेटे, भाई और फिर एक लाविन, पती और पिता का किरदार अदा करते हैं शारुक के इसी अंदास को खूब सरहा गया अमिताब बच्चन और रितिक रोशन जैसे अदाकारों के होने के बावजूद सारी तारीफे खुद शारुक बटोर गए और साबित कर दिया कि आज भी कोई उनका सानी नहीं है फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर जबरदस्ट कारुबार किया और साल की सबसे काम्याब फिल्म साबित हुई शारुक जब मुंबई आए तब इस शहर में उनकी खुद की छट भी न थी लेकिन शारुक की हिम्मत और होसले ने उन्हें मननत जैसे बंगले से नवाजा मननत मुंबई के सबसे खुबसूरत बंगलों में से एक माना जाता है लेकिन मननत को पाने की राह इतनी आसान नहीं थी शारुक की गौरी के लिए जाहत सभी जानते हैं शारुक गौरी को एक ऐसा घर देना चाते थे जो समंदर के करीब हो जहां उनके बच्चों के खेलने के लिए मैदान हो शारुक मुंबे की जिंदगी से अच्छी तरह वाकिफ थे जहां लोग सारी जिंदगी एक ही फ्लैट में गुजारते थे हैं एक रोश शारुक की नजर बैंट्रा के एक पुराने बंगले पे पड़ी लेकिन उसकी कीमत बहुत ज्यादा थी शारुक अपनी जिद के पके थे वो मन्नत को पाने के लिए कई फिल्मे एड फिल्म्स और हर वो चीज जिससे पैसा हासिल हो करते चले गए कई सालों की जद्दो जहत के बाद शारुक का ये सपना साकार हुआ आज भी महा से गुजरता हर इंसान एक बार रुक कर मन्नत को जरूर देखता है शारुक जो चाते हैं उसे पाकर ही रहते हैं मन्नत इस बात की एक और मिसाल है पर ऐसे मिसालों की फहरिस्त बड़ी लंबी है अपने हर कदम पर शारुक ने एक मिसाल कायम की है और ये सिलसला अब भी जारी है अगले सपता दे राइज अन राइज ओफ शारुक खान में देखिये शारुक की छोटे परदे पर वापसी